जय raneshwar ramchandi। Kulta जाति में 12 से 14 गोत्र होते हैं। उनमें से गणेश गोत्र क्या है, इसका सृष्टि इतिहास क्या है, वो सब जानिए। गणेश गोत्र बारंगपलिया प्रधान वर्गों में अधिकतर मिलता है। यह 1510 से 1520 की बात है। इस घटना गांव गंधराड़ी, जिला बौद्ध, उड़ीसा से संबंधित है। उस समय बौद्ध का राजा अनुमानतः चंद्रशेखर देव प्रथम थे। जनश्रुति के अनुसार गंधराड़ी गांव में एक द्वैपायन गोत्र वाला कुलता प्रधान परिवार था, जिसका करीब 30 एकड़ जमीन था। उस गांव में राजा का 300 एकड़ जमीन होते हुए भी उसने उनसे ऋण लिया था। एक बार ऋण वापसी को लेकर राजा और कुलताओं के बीच झगड़ा हो गया। एक दिन झगड़ा इतना बढ़ गया कि कुलताओं और वहां उपस्थित एक राजकुमार के बीच हाथापाई हो गया। कुलताओं ने राजकुमार को पीट पीट कर अधमरा कर दिया और बाद में क्रोधवशतः पानी में भी डुबा दिया। गंधराड़ी गांव से बौद्धगढ़ का दूरता करीब 19 किलोमीटर है। इस घटना की खबर राजा तक पहुंचने से पहले झगड़ा से संबंधित परिवारों ने गांव छोड़कर रातों रात भाग गए। वो जाते जाते बरपाली के पास बारंगपाली गांव में बस गए और राजा के डर से अपना पहचान छुपाने लगे। वो अपना द्वैपायन यानी कि डिबरी या दीप गोत्र बदलकर अपना गोत्र का पूज्य देवता गणेश को अपना लिया। इस घटना के बाद गणेश गोत्र नाम में एक नया गोत्र का उद्भव हुआ, जो कि दीप यानी कि डिबरी गोत्र का उपगोत्र है। इस समुदाय दीप गोत्र वाले गंधटिया प्रधानों के भाई हैं। इनका गोत्र के व्यतीत उनसे सब कुछ समान है। वीडियो अच्छा लगा तो अपनों में शेयर करें। धन्यवाद। Thanks for watching the video.